इस वीडियो में हमारे question के आया है कि there are 10 professors and 20 students 10 professor हैं 20 students हैं out of whom a committee of 2 professors and 3 students is to be formed जिसमें से कि 2 professor और 3 student की committee बनानी है हमें find the number of ways in which this can be done तो बड़ा simple सा question है solve करते हम committee हमें बनानी है हमारे पास सबसे पहले तो कितने दिये हैं we have 10 profs and 20 students ठीक है अब इन में से हमें 10 में से 2 profs चुनने हैं और 20 में से हमें 3 students चुनने हैं और इनकी हमें committee बनानी है तो 10 में से 2 चुनने के क्या होगा हमारे पास we have 10 C2 और यहाँ पर हमारे बास है 20 C3 तो हमारे जो committee we will have number of committees तो ऐसे कितनी committees बन जाएंगे हमारे बास आप ध्यान दोगे तो 10 C2 into 20 C3 कि हमने 2 profs चुने हिदर से 10 C2 हो गया उसके बाद 3 student चुनने क्या तो हम multiply कर देंगे इन possibilities को आगे का question कहता है कि find the number of ways in which this can be done यह हो गया यह हमने निकाल लिया this is the answer further find in how many of these committees a particular professor is included and a particular student is included particular student is excluded तो बहुत simple सा question है यह हमने क्या किया है कि एक particular profs को तो include करना ही है ठीक है यहाँ पर कुछ-कुछ हमारे cases बन गाए है कि a particular professor is included a particular student is included and a particular student is excluded यह तीन चीज़े हमारी एक साथ follow हो रही हो ठीक है तो यह तीन चीज़ें एक साथ follow हो इसके कैसे कैसे हमारे पास cases बनेंगे so let's see एक प्रॉफ हमको पक्का include करना है ठीक है तो when पर्टिक्यूलर प्रॉफ इस इंक्लूडड जब कोई एक पर्टिक्यूलर प्रॉफ इंक्लूड कर रहे हैं हम इसका मतलब हम एक तो चुन लिया हमने इसका मतलब हम 10 में से नहीं और कितने चुन रहे है एक तो हम चुन चुके हैं इसका मतलब एक चुन रहे है हम 9 में से चुन रहे हैं करेक्ट 9 out of ये 1 out of 9 इसका मतलब 1 out of 9 चुन रहे हम करेक्ट तो यह कितना होता है 9C1 इसका मतलब प्रॉफ को चुनने के कितने पसिबिलिटी हो गए 9C1 और वी आरे मेकिंग शूर अगला क्या है परिप्र किल स्जूरींट य सो कि wraps अधि है वन स्टूदेंट ए पर्टिक अधिर स्टूड इप वस्तूड इंग रहें पक्के से और वان स्टूडेंट यह प्रटिक टूरेंड इए अधिक्स्ड मे पार्टिक्ली इन एक स्टूोडेंट है इसした is excluded, ठेक है, तो ऐसे case में क्या होगा, कि पहले तो हम, before what we were doing, we were selecting 3 out of 20, पर क्यूंकि हम अब 2 student को लेकर करके sure हैं कि एक को हम चुनेंगे और एक को नहीं चुनेंगे, इसका मतलब हम सिर्फ 18 में से selection कर रहे हैं, correct, 18 में से क्यूंकि उन में से जो बाकी 2 है, उन दोनों का fate हमें पता है, तो हमारे पास selection सिर्फ 18 में से है, 18 में से हमें कितने चुनने हैं, क्यूंकि हम सिर्फ एक चुन रहे हैं, अभी तक एक ही हमने fix किया, तो 3 के बज़ा हमें आप 2 और चुनने होंगे, 18 में से हमें 2 चुनने हैं, तो हमारे क्या हो गया, यह 18 C2, ठीक है, तो this and this, 18 में से 2 क्यूं चुनने हमने, क्यूंकि जो बाकी के 2 थे, 20 में से हमने 2 कटा दिया, क्यूंकि कटा है 2, क्यूंकि एक धाटे, दो नहीं चुनना है वह लड़का और यह लड़का हमें चुनना ही चुनना है और क्यूंकि पहले हम तीन चुन रहे थे आपर हमें पता कि एक चुन चुके हैं 3 में से 1 घटा दिया तो 2 तो यहatteदो मिल गया, तो यह 2 अन्युद हमारे Chut चुननेंगे, final combination क्या हो जाएगा, final combination हमारा हो जाएगा, 9C1 into 18C2, यह answer हो जाएगा